Hello everyone, welcome to Food O Lick. मैं हूं इंद्रानी और आज मैं आप लोग के सामने करी लीव्स के साथ चिकन बनाने वाले हैं। थोड़ा सा अलग टेस्ट आता है लेकिन अच्छा लगता है, ट्राई करके देखिएगा। और ड्राई बनता है, सूखा होता है। Spicy खा सकते हैं तो Spicy रखिएगा। आइए देखते हैं हमें किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये 300 ग्राम चिकन लिया है। मैं एज ए side dish बनाऊँगी तो इसलिए थोड़ा सा कम ही रखा है। एक बंच curry लीव्स है। ये दो बड़े साइज़ के प्याज को मैंने ऐसे बारीक करके काट लिया है। और मसाले में है हल्दी one teaspoon, red chilli powder one teaspoon, ज़ीरा पाउडर वन टीस्पून, धनिया powder one teaspoon, black pepper powder half teaspoon और यहाँ पे नमक अपने हिसाब से। ये ginger garlic paste one tablespoon और वन टीस्पून नींबू का रस है। आइए देखते हैं हमें कैसे बनाना है। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई गरम करके इसमें सरसों का तेल डाल दिया है। अब मैं इसमें curry लीव्स फ्राई करने वाली हूँ। इसे हम लोग थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे और उसके बाद इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद हम लोग इसे एक स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। पेस्ट बनाने के टाइम पे अगर आप लोग को लगे कि पानी चाहिए तो एक टेबल स्पून दीजिए, ज़्यादा नहीं। अब देखिए अच्छे से फ्राई हो चुका है ये। एक मिनट करीब में ही हो जाता है अगर तेल अच्छे से गर्म है तो। अभी उसी कढ़ाई में ही थोड़ा और तेल दे दिया है मैंने। ये प्याज फ्राई करूँगी। इसे थोड़ी देर फ्राई कर लेते हैं हम लोग एक मिनट के करीब। अब मैं इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल दूँगी और अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि प्याज का रस तेल निकल जाए। देखिए अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें ये सारे मसाले डालने वाली हूँ। इसे अच्छे से भून लेंगे एक मिनट के करीब। अब मैं इसमें चिकन के पीसेस डाल दूँगी। इसे अच्छे से मिला लेंगे मसाले के साथ चिकन को और इसे फिर हम लोग ढक्कन लगा के इसे चिकन को पकने के लिए रख देंगे। चिकन अपना पानी छोड़ेगा, उसी में ही ये पक जाएगा पूरी तरह से। तो ये दस मिनट बाद देखते हैं, हम लोग का चिकन ऑलमोस्ट बन चुका है।
इसमें मैंने ये जो पेस्ट किया हुआ था करी लीव्स, इसको डाल दूँगी और इसे और पकने देते हैं जब तक चिकन पूरी तरह से अच्छे से पक ना जाए। थोड़ा सा पानी भी मिला दिया मैंने। अच्छे से मिक्स हो गया है ये। अभी ढक्कन लगा देंगे हम लोग और इसे पूरी तरह से पकने देंगे। ये देखिए हम लोग का चिकन अच्छे से गल गया है और सूखा भी हो गया है और इसमें बहुत ही अच्छा एक फ्लेवर आता है। तो ज़रूर ट्राई करके देखिएगा हम लोग करी लीव्स के साथ जो चिकन है ये, और हमारे साथ अपना फीडबैक शेयर कीजिएगा। Thank you.